हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका अपने YouTube channel study with philosopher Baba में। जैसा कि मैंने आप सभी से कहा था कि इलाहाबाद HIGH COURT RO और ARO की जो परीक्षा होने वाली है उसके लिए मैं जीएस की सीरीज़ शुरू करने वाला हूं। तो उसमें से जो पहली सीरीज़ है वो INDIAN POLITY की है और मैं इसे कम से कम मेरे जो पर वीडियो रहेंगे वो टेन टू फिफ्टीन मिनट्स के रहेंगे, इससे ऊपर के नहीं, क्योंकि इससे ऊपर क्या होता है कि लेंदी हो जाता है और फिर आप लोगों का मन भी नहीं लगता है पढ़ने में। तो हम उस हिसाब से काम करेंगे जितनी देर के लिए हमारा जो मन है वो एकाग्र रहे। तो चलिए बिना किसी देरी के आज हम शुरू करने जा रहे हैं भारतीय राज्य व्यवस्था, INDIAN POLITY को। INDIAN POLITY में भी जो पहला सेगमेंट है वो हम स्टार्ट करने जा रहे हैं प्रस्तावना से, क्योंकि हमें किसी भी चीज़ को समझने से पहले उसके बेसिक जो बातें होती हैं उनको समझना ज़रूरी हो जाता है। तो हम चलिए करते हैं शुरुआत प्रस्तावना से कि आखिर प्रस्तावना होती क्या है। दोस्तों, जब भी आप कोई बुक ओपन करते होंगे पढ़ने के लिए तो उस बुक में प्रीफेस दिया होता है। प्रीफेस के थ्रू आपको ये पता लग जाता है कि उस बुक के अंदर क्या टॉपिक दिया गया है, क्या कंटेंट दिया गया है, आप इस बुक के अंदर क्या पढ़ने वाले हैं। तो इसी तरीके से हमारी जो प्रस्तावना होती है वो संविधान के बारे में बताती है कि संविधान के अंदर क्या बातें लिखी गई हैं, उसका क्या महत्व है और संविधान के जो निर्माता थे वो क्या चाहते थे, इसको इससे ये पता चल जाता है। तो प्रस्तावना क्या है? तो प्रस्तावना जो है संविधान के परिचय अथवा भूमिका को कहते हैं। भारतीय संविधान की प्रस्तावना पंडित नेहरू द्वारा पेश किए गए उद्देश्य प्रस्ताव पर आधारित है। प्रस्तावना एक दस्तावेज में एक परिचयात्मक कथन है जो दस्तावेज के दर्शन और उद्देश्यों को समझाता है। एक संविधान में यह इसके निर्माताओं के इरादे, यानी वो क्या चाहते थे, इसके निर्माण के पीछे का इतिहास प्रस्तुत करता है और राष्ट्र के मूल मूल्य और सिद्धांतों के बारे में भी बताता है। फिर बात करते हैं प्रस्तावना किन बातों पर विचार करती है। तो प्रस्तावना जो है निम्नलिखित बातों पर विचार देती है। पहला, संविधान का स्रोत क्या है, भारतीय राज्य की प्रकृति क्या है, इसके उद्देश्यों का विवरण, इसके गोद लेने की तिथि। ठीक है, क्योंकि हमारे यहाँ पर जो संविधान है वो हमने साठ देशों के संविधान का अध्ययन किया और उसके बाद हमने भारतीय संविधान का निर्माण किया था। अगर हम इसके इतिहास की बात करें तो भारत के संविधान की प्रस्तावना के पीछे का आदर्श जवाहरलाल नेहरू के उद्देश्य संकल्प द्वारा निर्धारित किए गए थे, जिसे बाईस जनवरी उन्नीस सौ सैंतालीस को संविधान सभा द्वारा अपनाया गया था। यद्यपि अदालत में लागू करने योग्य नहीं है, प्रस्तावना संविधान के उद्देश्यों को बताती है और जब भाषा अस्पष्ट पाई जाती है तो लेखों की व्याख्या के दौरान सहायता के रूप में कार्य करती है। अब हम बात करते हैं प्रस्तावना के घटक की। तो प्रस्तावना से यह संकेत मिलता है कि संविधान के अधिकार का स्रोत लोगों के पास है, यानी कि हम जब संविधान, संविधान की प्रस्तावना पढ़ते हैं तो उसकी शुरुआत कहाँ से होती है? उसकी शुरुआत होती है हम भारत के लोग।
हम भारत के लोग, यहाँ से शुरुआत होती है। तो इससे क्या पता चलता है? इससे ये पता चलता है कि संविधान के अधिकार का स्रोत कौन है? वो है लोग, यानी कि हम सब लोग। तो भारत के प्रस्तावना में भारत को क्या-क्या कहा गया है? संप्रभु, समाजवादी, धर्मनिरपेक्ष और लोकतांत्रिक गणराज्य घोषित किया गया है। ठीक है, अब हम बात करते हैं प्रस्तावना में जो उद्देश्य बताए गए हैं वो सभी नागरिकों के लिए न्याय, स्वतंत्रता, समानता सुनिश्चित करना और राष्ट्र की एकता और अखंडता बनाए रखने के लिए भाईचारे को बढ़ावा देना है। प्रस्तावना में उस तारीख का भी उल्लेख किया गया है जब इसे अपनाया गया था, मतलब 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को। जब आप प्रस्तावना पढ़ते हैं तो उसमें क्या लिखा रहता है? उसके अंदर लिखा जाता है कि 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को हम अंगीकृत, आत्मार्पित, अधिनियमित करते हैं। संविधान की उद्देशिका में संविधान के ध्येय एवं उन आदर्शों को प्रस्तुत किया गया है जिन पर हमारा संविधान और शासन प्रणाली आधारित है। उद्देशिका से दो प्रयोजन सिद्ध होते हैं। पहला कि संविधान के प्राधिकार का स्रोत क्या है, स्रोत क्या पता चलता है कि जनता है, यानी हम लोग हैं, और इसमें वे उद्देश्य वर्णित है जिन्हें संविधान स्थापित करना चाहता है और क्या करना चाहता है, आगे बढ़ाना चाहता है। बयालीसवें संविधान संशोधन अधिनियम 1976 द्वारा संविधान की मूल प्रस्तावना में समाजवादी, पंथ निरपेक्ष और अखंडता जैसे शब्दों को जोड़ा गया। आपसे पेपर में पूछ सकता है कि समाजवादी, पंथ निरपेक्ष और अखंडता जैसे शब्दों को किस संविधान संशोधन अधिनियम के द्वारा जोड़ा गया था, तो बयालीसवें संविधान संशोधन अधिनियम 1976 के द्वारा जोड़ा गया था। समाजवादी, पंथ निरपेक्ष और अखंडता। आरंभ में प्रस्तावना को संविधान का भाग नहीं माना जाता था। बेरूबारी बनाम भारत संघ 1960 मामले में सुप्रीम कोर्ट ने प्रस्तावना को संविधान का भाग नहीं माना, लेकिन केशवानंद भारती बनाम केरल राज्य 1973 मामले में सर्वोच्च न्यायालय यानी सुप्रीम कोर्ट ने स्पष्ट कर दिया कि उद्देशिका संविधान का भाग है और उद्देशिका में संशोधन किया जा सकता है, लेकिन संविधान में उल्लिखित मूल दर्शन में किसी भी प्रकार का संशोधन नहीं किया जा सकता। यानी कि उद्देशिका में तो संशोधन कर सकते हैं, लेकिन जो संविधान का बेसिक स्ट्रक्चर है, जो बेसिक स्ट्रक्चर है उसमें किसी भी प्रकार का संशोधन नहीं होगा, यानी मूलभूत ढांचा वैसा ही रहेगा। मूलभूत ढांचे के ऊपर एक Class सेपरेट ली जाएगी, आप लोग उसका वेट करिएगा, है ना। अब हम बात करते हैं भारत के संविधान की उद्देशिका है क्या, तो इसमें है हम भारत के लोग भारत को एक संपूर्ण प्रभुत्व संपन्न समाजवादी पंथ निरपेक्ष लोकतंत्रात्मक गणराज्य बनाने के लिए तथा उसके समस्त नागरिकों को सामाजिक, आर्थिक और राजनीतिक न्याय, विचार, अभिव्यक्ति, विश्वास, धर्म और उपासना की स्वतंत्रता, प्रतिष्ठा और अवसर की समानता प्राप्त कराने के लिए उन सब में व्यक्ति की गरिमा और राष्ट्र की एकता और अखंडता को सुनिश्चित करने वाली बंधुता बढ़ाने के लिए दृढ़ संकल्प होकर अपनी इस संविधान सभा में आज तारीख 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास ईस्वी मिति मार्गशीर्ष शुक्ल सप्तमी संवत 2006 विक्रमी को एतद द्वारा संविधान को अंगीकृत, अधिनियमित और आत्मार्पित करते हैं। यानी तीनों का मतलब एक ही है। तीनों का मतलब क्या है? तीनों का मतलब है स्वीकार करते हैं।
ठीक है, ये इसका मतलब है। अब हम बात करते हैं इसके एक एक वर्ड के बारे में, क्योंकि ये तो हमने पढ़ लिया भारत का संविधान क्या है, लेकिन अब हमें इसके बारे में भी जानना पड़ेगा कि इसके एक एक वर्ड का मतलब क्या है। तो जब हम हम भारत के लोग भारत को इसकी बात करते हैं तो इसका मतलब है कि भारत के संविधान का निर्माण और अधिनियम भारत के लोगों ने अपने प्रतिनिधियों के जरिए से किया है, ना कि इसे किसी राजा अथवा बाहरी आदमी ने उन्हें दिया है। दूसरा है प्रभुत्व संपन्न, तो लोगों को अपने से जुड़े हर मामले में निर्णय लेने का अधिकार है, कोई भी बाहरी शक्ति भारत की सरकार को आदेश नहीं दे सकती। यानी कि यहाँ पर जो भी फैसला होगा वो भारत सरकार का होगा, दूसरा कोई देश चाहे कि हम आदेश दे करके अपनी मनमानी करवाएँ तो ऐसा कुछ नहीं हो सकता। फिर है समाजवादी, तो समाज में जो संपदा होती है वो सामूहिक रूप से पैदा होती है और समाज में उसका बंटवारा समानता के साथ होना चाहिए। सरकार जमीन और उद्योग धंधों की हकदारी से जुड़े कायदे कानून इस तरह बनाए कि सामाजिक आर्थिक असमानताएं कम हों। पंथ निरपेक्ष की बात करें तो नागरिकों को किसी भी धर्म को मानने की पूरी स्वतंत्रता है, लेकिन कोई धर्म आधिकारिक नहीं है। सरकार सभी धार्मिक मान्यताओं और आचरणों को समान सम्मान देती है। यानी कि पंथ निरपेक्ष का मतलब हो गया कि पंथ से निरपेक्ष हो जाना, यानी कि कोई भी नागरिक किसी भी धर्म को मान मान सकता है, उसकी आज़ादी तो है, लेकिन किसी भी धर्म को ऑफिशियली नहीं बनाया जाएगा कि भैया भारत हिंदू राष्ट्र है या फिर जैसे कि पाकिस्तान क्या है, एक इस्लामिक कंट्री है, तो इस तरीके से भारत में नहीं है। भारत क्या है, सेकुलर है। इस तरीके की चीज़ें यहाँ पर हैं। फिर है लोकतंत्रात्मक, तो सरकार का एक ऐसा स्वरूप जिसमें लोगों को समान राजनैतिक अधिकार प्राप्त रहते हैं, लोग अपने शासक का चुनाव करते हैं, अर्थात जनता का जनता के लिए जनता के द्वारा शासन होगा। उसके बाद फिर अगला टर्म आता है न्याय का, कि हम न्याय किसे कहेंगे। तो नागरिकों के साथ उनकी जाति, धर्म और लिंग के आधार पर भेदभाव नहीं किया जा सकता है, इसे न्याय कहते हैं। फिर है स्वतंत्रता, तो नागरिक कैसे सोचेंगे, किस तरह अपने विचारों को अभिव्यक्त करेंगे और अपने विचारों पर किस तरह अमल करेंगे, इस पर कोई भी अनुचित पाबंदी नहीं है। इसके बाद हम बात करते हैं स्वतंत्रता के बाद समानता की। तो समता क्या है? कानून के समक्ष सभी लोग समान हैं। पहले से चली आ रही सामाजिक असमानताओं को समाप्त करना होगा। सरकार हर नागरिक को समान अवसर उपलब्ध कराने की व्यवस्था करेगी, इसे कहते हैं समता। उसके बाद आती है बात बंधुता की। तो हम सभी ऐसा आचरण करें जैसे कि हम एक परिवार के सदस्य हैं। कोई भी नागरिक किसी दूसरे नागरिक को अपने से कम ना माने, यानी कि जिस तरीके से एक फैमिली में हम सभी लोग भाईचारे की तरह रहते हैं, उसी तरीका उसी तरीके से हम सभी समाज में भी रहेंगे। हम सभी एक दूसरे को अपनी ही फैमिली के जैसा मानेंगे और किसी दूसरे के साथ में हम भेदभाव नहीं करेंगे, किसी को अपने से कम नहीं मानेंगे। फिर गणराज्य शब्द का अर्थ क्या है? तो शासन का प्रमुख लोगों द्वारा चुना हुआ व्यक्ति होगा, ना कि किसी वंश का या राज खानदान का। यानी कि लोग चुनेंगे वही शासन का प्रमुख होगा, वो किसी वंश से नहीं आएगा, वो किसी राजशाही खानदान से नहीं आएगा। तो ये इसमें दिए गए वर्ड्स का मतलब है।
अमेरिका ने संविधान को सबसे पहले शुरू किया गया, यानी प्रस्तावना जो सबसे पहले जहां देखने को मिलती है वो अमेरिका का संविधान है। और संविधान प्रस्तावना को संविधान का पहचान पत्र, ये टर्म एन ए पालकी वाला वाला ने यूज़ किया था, जो कि एक विधिवेत्ता थे। अब देखो, प्रस्तावना में कुछ मूलभूत बातें हैं जो पेपर में पूछता है। न्याय कितने प्रकार का है? तो तीन प्रकार के न्याय की बात की जाती है प्रस्तावना में, सामाजिक, आर्थिक और राजनीतिक। स्वतंत्रता, पांच प्रकार की स्वतंत्रता की बात होती है, जो कि है विचार की स्वतंत्रता, अभिव्यक्ति, विश्वास, धर्म और उपासना की स्वतंत्रता। फिर समानता, दो प्रकार के समानता की भी बात होती है, जो कि है प्रतिष्ठा और अवसर की समानता। तो दोस्तों ये था प्रस्तावना, यानी कि यहाँ से हमने INDIAN POLITY की शुरुआत कर दी गई है। आप सभी लोग इस वीडियो को देखिएगा, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिएगा, लाइक करिएगा, सब्सक्राइब करिएगा चैनल को, और आप सभी लोग कमेंट सेक्शन के थ्रू बताइएगा कि आपको इस ये लेक्चर कैसा लगा। और इसी तरीके से अब डेली आपकी INDIAN POLITY जो है टारगेट रहेगा कि 60 से 70 वीडियो के अंदर आपका ये जो INDIAN POLITY है ये कवर हो जाए। और इसी तरीके से वीडियो आएंगी जो कि 10 से 15 मिनट की होंगी, मैक्सिमम लेंथ 15 मिनट जा सकती है, इससे ऊपर नहीं जाएगी, क्योंकि आ, हम मेरा मेन पर्पज़ है कि आप सभी लोग को, को जो पॉलिटी है वो अच्छे से आ जाए और अच्छे से आप सभी रिवाइज़ कर पाएँ, अच्छे से आप उसको समझ पाएँ और उसको रिवाइज़ कर पाएँ। आपके टिप पर होनी चाहिए ताकि आपका जीएस में से जो भी सेगमेंट आपका वीक हो वो स्ट्रांग हो जाए और आपसे एक भी क्वेश्चन गलत नहीं होने चाहिए, स्पेशली वो सेगमेंट जो कि स्टैटिक है, जो कि स्टैटिक हैं, जैसे पॉलिटी हो गया, ज्योग्राफी हो गया, साइंस हो गया, इन्वायरमेंट हो गया, है ना, ये सारे पोर्शन क्या है, स्टैटिक है। तो ये मैं नहीं चाहता कि आप लोगों से गलत हो। जितने भी लोगों ने अब तक इस चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर किया है उन सभी लोगों को दिल से धन्यवाद। और बाकी लोग जो कि चैनल को लाइक, सब्सक्राइब, शेयर करेंगे और इस वीडियो को देख करके अपना कमेंट जरूर बताइएगा। और आप लोग और किस विषय पर अपना वीडियो चाहते हैं वो भी आप कमेंट सेक्शन के थ्रू बता सकते हैं, उस पर वीडियो बनाया जाएगा। और आज से पॉलिटी की शुरुआत हो चुकी है, अब आप लोग एक भी Class मिस मत करिएगा और डेली इस Class को देखिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट Class के साथ में। नेक्स्ट Class में हम लोग पढ़ेंगे भारतीय संवैधानिक विकास, यानी संविधान का इतिहास क्या रहा है, जिसमें हम एक्ट वगैरह पढ़ेंगे, चार्टर एक्ट पढ़ेंगे, उसको हम कल कवर करेंगे। उसके बाद धीरे-धीरे हमारा ये कारवां चलता रहेगा और INDIAN POLITY की सीरीज़ जल्द ही ख़त्म करके हम लोग कोई दूसरा विषय स्टार्ट करेंगे। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ, तब तक आप इस वीडियो को देखिए, रिवाइज़ करिए और अच्छे से पढ़ते रहिए, ताकि इलाहाबाद HIGH COURT RO का पेपर आप फर्स्ट अटैम्प्ट में ही या जिसका जो भी अटैम्प्ट है उसमें आप क्लियर कर सकें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक अपना ख्याल रखिए, अपनी फैमिली का ध्यान रखिए और चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर ज़रूर करिए। धन्यवाद।